हेलो दोस्तों, welcome to my channel. आज के वीडियो में हम देखेंगे ना मैथ्स ना chemistry, direct electricity. That is आज के वीडियो में हम देखेंगे Wireless Current Detector. जी हाँ, आज के वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे Wireless Current Detector होता क्या है, इसे कैसे बनाते हैं, मीन्स उसमें कौन से मटेरियल यूज़ किए जाते हैं एंड इसका यूज़ कहाँ पे होता है। तो हम ये एक छोटा सा डेमो हमने यहाँ पे दिखाया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट एंड तक ज़रूर देखिएगा। ओके, तो हम देखते हैं कि Wireless Current Detector होता क्या है। तो ये देखिए, ये है छोटा सा Wireless Current Detector जो कि हमें एक प्रोजेक्ट के लिए लगने वाला था, तो हमने इसे घर पे बनाया है। ओके, तो इसमें कौन-कौन से मटेरियल यूज़ किए गए हैं, तो यहाँ पे यूज़ किया गया है 9 वोल्ट की बैटरी, बजर है जो कि साउंड क्रिएट करता है, ट्रांजिस्टर है, बैटरी कनेक्टर है एंड कॉपर वायर है, एंटीना बनाने के लिए हमने वहाँ पे यूज़ किया गया है। ओके, तो इस Wireless Current Detector का यूज़ कहाँ पे होता है? फॉर फॉल्ट चेकिंग के लिए। सपोज एक बहुत बड़ी वायर है और उसमें फॉल्ट है, तो उसको चेक करने के लिए हम Wireless Current Detector use करेंगे। तो इसका एक छोटा सा डेमो पहले हम देखते हैं कि कैसे इसे यूज़ करना है। तो ये है Wireless Current Detector, इसमें बैटरी यूज़ की गई है and this is the antenna. Okay, तो हम इसे एक वायर के पास ले जाते हैं। जब स्विच ऑफ है तब बजर साउंड क्रिएट नहीं करेगा। अगर हमने स्विच ऑन किया है तो बजर जो है वो साउंड क्रिएट कर रहा है, मीन्स वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी पास हुई है। देखो स्विच ऑफ है तो buzzer can not make a sound and switch on करेंगे तो बजर बजेगा। देखो यहाँ पे अगेन हमने एक सेकेंड डेमो है, स्विच ऑफ करेंगे तो बजर साउंड नहीं करेगा। अगेन यहाँ पे दिखाया है स्विच ऑफ है तो electricity can not flow and switch on करेंगे तो buzzer can make a sound. Okay, तो ये था हमारा Wireless Current Detector जो कि करंट को डिटेक्ट करने के लिए यूज़ होता है। सपोज एक बहुत बड़ी वायर है और इसमें शॉर्ट हुआ है, तो हम उसे चेक कैसे करेंगे, एग्जैक्ट कहाँ पे फॉल्ट हुआ है, तो ये चेक करने के लिए हम करंट डिटेक्टर का यूज़ करेंगे। तो पूरी वायर में हम ये जो करंट डिटेक्टर है उसे चेक करेंगे और जहाँ पे बजर साउंड क्रिएट नहीं करेगा वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जो है वो कट हुई है, मीन्स वहाँ पे फॉल्ट प्रोड्यूस हुआ है। ओके, तो ये हम डिटेक्ट कर सकते हैं from this Wireless Current Detectors. I hope you like this video, then please like, share and subscribe my YouTube channel. Thank you.